हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के IIT-JEE और NEET चैनल पे। जी आज हम बात करेंगे हमारे DPP नंबर थ्री जो कि motion under gravity पे बेस्ड थी। बेटा क्वेश्चंस ज्यादा कोई टफ नहीं थे DPP में, उम्मीद करता हूं आपसे सॉल्व हुए होंगे। बाकी जिन क्वेश्चंस में समस्या थी तो उसका समाधान तो मैं दूंगा इसलिए तुम लोगों का आज, है ना। तो चलो भाई चलते हैं, लेकिन उससे पहले जो लोग मुझे नहीं जानते, मेरा नाम आशीष कपलेश, पिछले छह सालों से जेईई एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूं। मोर देन 50,000 स्टूडेंट्स को मैं अभी तक पढ़ा चुका हूं और ये जो मेरा एक्सपीरियंस है आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होगा अगर आप मेरी इन बातों को फॉलो करें। जो भी मैं आपको यहाँ टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस दे रहा हूं उनको आप लिखिए अपने नोट्स में अपने हाथों से। अपार्ट फ्रॉम this आपको DPP सॉल्व करनी है। इसके अलावा DPP में कोई डाउट आता है तो जैसा अभी ये वीडियो सॉल्यूशन मैं बना रहा हूं ऐसे वीडियो सॉल्यूशंस मैं बनाता हूं, उनको देखिए। उसके अलावा मैं जो आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराऊंगा उनको साथ साथ सॉल्व करना जरूरी है। जो मैं आपको पीवाईक्यूज कराऊंगा उनको साथ साथ सॉल्व करना जरूरी है। और ये सारी चीजें अगर आप साथ साथ सॉल्व करते चलेंगे तो आपका जो चैप्टर है वो एक साथ पूरा कंप्लीट होगा और लास्ट में कोई बैकलॉग नहीं रहेगा आपके पास में। बेटा इन चीजों को फॉलो कर लो तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट है, कोई नहीं रोकेगा आपके सिलेक्शन को, ठीक है। तो बस ये सारी बातें आपको फॉलो करनी है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। समझ लो बात को, कर लो, फायदा तुम्हारा ही है, ठीक है। चलो आओ शुरू करते हैं हमारा पहला सवाल। A particle is thrown upward from the ground, it experiences a constant resistance force which can produce a retardation of 2 meter per second. The ratio of time of ascent to the time of descent. But इस सवाल में एक थोड़ा सा चेंज करना, ऐसा ही सवाल मैंने क्लास में कराया था जिसमें मैंने आपको डायरेक्टली बोल दिया था कि जब हम एयर रेजिस्टेंस को कंसीडर करते हैं, सपोज मैं एक पार्टिकल यहां पे कंसीडर कर रहा हूं, बेटा इस पार्टिकल पे Acceleration ड्यू टू Gravity नीचे लगेगा। अगर इसका मोशन ऊपर की तरफ हो रहा है, अगर इस पार्टिकल का मोशन ऊपर की तरफ हो रहा है तो इस पार्टिकल पे जो एयर रेजिस्टेंस है बेटा वो नीचे की तरफ लगेगा। This is your air resistance A. बेटा मान लीजिए पार्टिकल को ऊपर फेंका with some initial speed u, है ना। पार्टिकल को मैंने क्या किया, ऊपर की तरफ फेंका with some initial speed u, तो ये ऊपर जाता है, ऊपर जाता है, ऊपर जाता है, ऊपर जाता है और एट द मैक्सिमम हाइट यहां पे बेटा उसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाती है। ये एच हाइट तक ऊपर गया और यहां पे इसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गई। अब बॉल ऊपर से नीचे आएगी बेटा, है ना। अब बॉल क्या होगी, ऊपर से नीचे आएगी। मैं यहां पे कलर चेंज कर लेता हूं ऊपर से नीचे आने के लिए। तो बॉल के पास इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, बॉल यहां पे पहुंचेगी, उसके पास कुछ फाइनल वेलोसिटी होगी, चलो वो बाद में चर्चा करेंगे। बॉल कितना हाइट नीचे आएगी बेटा, एच हाइट बॉल नीचे आएगी। बॉल के पास एक Acceleration ड्यू टू Gravity है नीचे की तरफ, लेकिन अभी क्योंकि मोशन नीचे की तरफ हो रहा है, एयर रेजिस्टेंस ऊपर लगेगा मेरे बच्चे। एयर रेजिस्टेंस हमेशा मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। बॉल ऊपर जा रही थी तो एयर रेजिस्टेंस नीचे लगा, बॉल नीचे आ रही है तो एयर रेजिस्टेंस ऊपर लगा। चलो भाई यहां पे टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट निकालना था। टाइम ऑफ एसेंट ऊपर जाने का टाइम, टाइम ऑफ डिसेंट नीचे आने का टाइम। तो नीचे आने में जो टाइम लगा it is your time of descent, ऊपर जाने में जो टाइम लगेगा it is your time of ascent.
अब ध्यान से देखना इस बात को बेटा, यहाँ पे इसको जब आप गौर फरमाएँगे तो आपको पता चलेगा टाइम ऑफ एसेंट को कैसे लिखे। इनिशियल वेलोसिटी u हमें पता है, फाइनल वेलोसिटी v हमें पता है, और हमें एक्सेलरेशन यहाँ पे देखेंगे ड्यूरिंग अपवर्ड मोशन की बात करूँ मैं, upward motion. So during upward motion मैंने क्या किया यहाँ पे, इसको सही लिखा है ऐसे, v equals to u plus a t, so zero equals to u plus का, बेटा यहाँ पे नेट एक्सेलरेशन क्या होगा, देखो एक तो Acceleration ड्यू टू Gravity नीचे है और एक एक्सेलरेशन नीचे है, तो it will be your a plus का g into time of ascent. बेटा यहाँ से ये जो बातें हैं और हमारे पास आ रही है ये माइनस में आ जाएगी, क्योंकि आप देख रहे हो एक्सेलरेशन जो है ओवरऑल नीचे की तरफ है, तो ये माइनस में आएगा, और टाइम ऑफ एसेंट जो होता है बेटा वो हो जाएगा u upon a plus g. Time of ascent क्या हो जाएगा मेरे बच्चे, u upon a plus g. यहां तक तो कोई समस्या नहीं थी, सब बढ़िया चल रहा था, है ना, ठीक है सर। अब बारी आती है टाइम ऑफ डिसेंट निकालने के लिए। बेटा जब टाइम ऑफ डिसेंट निकालते तो मेरे पास कोई इनिशियल वेलोसिटी है जीरो, फाइनल वेलोसिटी का मैं कुछ कह नहीं सकता हूं क्योंकि एयर रेजिस्टेंस है बेटा, कुछ ना कुछ चेंजेस हो ही जाएँगे, है ना। यहाँ पे आप एक करेक्शन करना, जब मैंने लेक्चर बताया था तो उसमें आपको बोला था कि यहाँ पे आप फाइनल वेलोसिटी को इक्वल ले रहे थे, वो तब होता है जब एयर रेजिस्टेंस नहीं होगा, ठीक है। मैंने जब आपको लेक्चर में, क्योंकि ये क्वेश्चन दोबारा इसलिए ही लिया है क्योंकि लेक्चर में इसको करेक्शन करवाना था मुझे। जब आप फाइनल वेलोसिटी की बात करते हो बेटा तो मैंने बोला था जितनी स्पीड से फेंकोगे उतनी स्पीड से नीचे आएगा। ये तब होता है जब एयर रेजिस्टेंस को कंसीडर नहीं कर रहे हो। अभी आप एयर रेजिस्टेंस को कंसीडर करते हो, नीचे आते टाइम वेलोसिटी चेंज हो जाएगी। अब यहां फाइनल वेलोसिटी क्या है मैं नहीं जानता हूं सर, यहां पे फाइनल वेलोसिटी क्या होगी ये मैं नहीं जानता हूं क्योंकि इसके बारे में मुझे नहीं पता। एयर रेजिस्टेंस है, कुछ ना कुछ वेरिएशन आ ही जाएँगे बेटा यहाँ पे। तो कैसे हम टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट को रिलेट करें, टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट को कैसे रिलेट करें। मैंने लेक्चर में आपको बोला था कि जितनी स्पीड से पार्टिकल जाता है उतनी स्पीड से वापस आता है, बिल्कुल सही बात है। अगर आप एयर रेजिस्टेंस को कंसीडर नहीं करते हो तो जितनी स्पीड से पार्टिकल को फेंकोगे उतनी स्पीड से पार्टिकल नीचे वापस आ जाएगा। लेकिन यहां पे बेटा एयर रेजिस्टेंस है जिसकी वजह से जितनी स्पीड से पार्टिकल को फेंका है क्या पता वो उतनी स्पीड से वापस ना आ पाए, है ना। तो ये वेरिएशन रहता है, जिसके कारण मैंने आपको एक फॉर्मूला लिखवाया था टाइम ऑफ डिसेंट का, जिसमें डायरेक्टली मैंने लिख दिया था u equals to g minus का a। बेटा इसको करेक्ट करना, ये चीज ऐसे नहीं कर सकते हम लोग। मैंने टाइम ऑफ डिसेंट का एक फॉर्मूला लिखवाया था आपको, है ना, तो लेक्चर में उसको करेक्शन कर लेना। टाइम ऑफ डिसेंट है u upon g minus a, उसको करेक्ट कर लेना। यहां पे सेम स्पीड होती तो ये फॉर्मूला वैलिड होता, लेकिन यहां पे स्पीड कुछ और आ चुकी है, सो टाइम ऑफ डिसेंट अब बनता है v divided by g minus a.
I don't know कि v कितना है, v मुझे नहीं पता कितना है, है ना, v के बारे में मैं नहीं जानता, तो v equals to u plus at वाले फॉर्मूले से भी आप कर सकते हो चाहो तो, ठीक है। तो यहाँ पे v equals to u plus at से हम करें तो v equals to u plus at, time of descent हो गया यहाँ पे। बेटा फाइनल वेलोसिटी हमें निकालनी है, इनिशियल वेलोसिटी आप देख रहे हो जीरो हो जाएगी, एक्सेलरेशन की जगह g माइनस का a इंटू टी डी, तो बेटा v की जगह पे g माइनस का a इंटू टी डी, हाँ अच्छा इक्वेशन तो वही बैठ गई फिर से ना, अच्छा लेकिन v ही तो नहीं पता हमें, v कैसे निकालें अब, अब v को कैसे निकालोगे? मेरे हिसाब से मैं एक और इक्वेशन लगा सकता हूं, v square equals to u square plus का टू ए एस करके। Time of descent v upon g minus a है। बेटा ये जो v है ये अनजान है, ठीक है। बॉल ऊपर गई, यहां पे टॉप पॉइंट पे वेलोसिटी हमेशा जीरो होती है। बॉल ऊपर गई, ऊपर जब हमने बॉल को फेंका उसकी इनिशियल स्पीड थी u, जब बॉल यहां पहुंची उसकी फाइनल स्पीड जीरो होगी। अब बॉल ऊपर से नीचे गिर रही है, नीचे गिर रही है, यहां पे इनिशियल वेलोसिटी जीरो, लेकिन यहां पे वेलोसिटी क्या है मैं नहीं जानता हूं। मैंने आपको लेक्चर में बोला था जितनी स्पीड से पार्टिकल को फेंकोगे उतनी स्पीड से पार्टिकल नीचे आता है। ये तभी वैलिड है अगर एयर रेजिस्टेंस नहीं होता। यहां पे इसको करेक्ट करना, मैंने ये वाली बात लिखवाई थी, इसको काट लेना बेटा, ठीक है। ये जो मैंने फॉर्मूला लिखवाया था इसको काट देना ऐसे, क्योंकि ये सिर्फ तभी वैलिड होता है जब एयर रेजिस्टेंस ना हो, लेकिन अगर यहाँ पे एयर रेजिस्टेंस हो गया तो फिर दिक्कत हो जाती है। यहाँ पे वेलोसिटी कुछ और होगी। ये वेलोसिटी निकालने का प्रक्रिया मैं कर रहा हूं यहाँ पे v square equals to zero plus का टू इंटू जी माइनस का a इंटू एच। बहुत ही शानदार। तो v का वैल्यू बनेगा under root of two g h, है ना। V का जो वैल्यू बन जाएगा it will be under root of two h g minus का ए। एच के फॉर्मेट में हम इसको लिख सकते हैं, काम आसान हो जाएगा बेटे। सो v का ये फॉर्मूला उठा के यहां पुट कर दूं, सो टाइम ऑफ डिसेंट जो मुझे मिलता है वो क्या मिलेगा? टाइम ऑफ डिसेंट जो मुझे मिल रहा है वो मिलता है v divided by g minus का a under root of two h g minus का a divided by g minus का a under root of two h g minus का a। It is your time of descent बेटा। अब टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट का रेशियो आप निकालना चाहते थे, टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट का रेशियो निकालना चाहते हो। टाइम ऑफ एसेंट के फॉर्मूले में u आ रहा है, टाइम ऑफ डिसेंट के फॉर्मूले में h आ रहा है, कटेगा नहीं आपस में। तो कोशिश करते हैं u को भी कन्वर्ट कर दें h के फॉर्म में। बेटा u को h के फॉर्मेट में कैसे लिख सकते हैं? बिल्कुल मैं यहां पे फिर से अपवर्ड मोशन को कंसीडर करता हूं।
टाइम ऑफ एसेंट जो है मेरे पास वो है u divide by g plus a, but मैं u को हटा के h के फॉर्मेट में इक्वेशन लिखना चाहता हूं, तो फिर से v square equals to u square plus का टू इंटू ए एस वाला फॉर्मूला लगाया। Final velocity zero, initial velocity u plus का टू इंटू जी प्लस का a इंटू एच। बेटा ये माइनस के साथ आएगा क्योंकि एक्सेलरेशन नीचे लग रहा था, नेट एक्सेलरेशन जो था वो नीचे की तरफ था, तो u square minus का हो जाएगा, तो बेटा ये u square बन जाएगा two h g plus a, तो u बन जाएगा under root of two h g plus a. लो बेटा u का वैल्यू आ गया है, u का वैल्यू उठा के आप पुट करेंगे यहां पे और टाइम ऑफ एसेंट को भी निकालेंगे as under root of two h g plus a divided by g plus a. Time of ascent equals to under root में two h divided by g plus a. बेटा यहां पे अब आप देख सकते हो टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट दोनों ही h के फॉर्मेट में आ चुके हैं। अब अगर दोनों h के फॉर्मेट में आ गए तो इनका रेशो निकालना आसान है हमारे पास, ठीक है। वहां पे जो मैंने टाइम ऑफ एसेंट के लिए काम किया था वो बिल्कुल सही था, टाइम ऑफ एसेंट के लिए बिल्कुल काम सही किया मैंने, लेकिन जो मैंने टाइम ऑफ डिसेंट के लिए आपको फॉर्मूला लिखवाया था u upon g minus a, वो थोड़ा करेक्ट करना उसको बेटा। करेक्शन इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि जब पार्टिकल ऊपर से नीचे आएगा तो इस बार एक्सेलरेशन में कुछ कमी हो जाएगी, जिसके कारण यहां पे स्पीड हो सकता है चेंज हो जाए। एक्सेलरेशन पहले g होता था, ऊपर जाता था तो भी एक्सेलरेशन g था, नीचे आता था तो भी एक्सेलरेशन g था, इसलिए जितनी स्पीड से पार्टिकल ऊपर जाता था उतनी स्पीड से पार्टिकल नीचे आ जाता था। लेकिन आज क्या हो रहा है, एयर रेजिस्टेंस की वजह से ऊपर जाते टाइम पे नीचे की तरफ जो एक्सेलरेशन है वो ज्यादा है, लेकिन जब मैं नीचे आ रहा था तो नेट एक्सेलरेशन की वैल्यू कम हो गई, जिसकी वजह से यहां पे स्पीड चेंज हो जाएगी। अब एयर रेजिस्टेंस में जितनी स्पीड से फेंकोगे उतनी स्पीड से वापस आए, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है, चेंज हो जाएगी वेलोसिटी। यहां पे फाइनल वेलोसिटी मैं नहीं जानता था पहले, अगर मुझे फाइनल वेलोसिटी पता होती तो मैं सीधा यहां लिखता और आंसर आ जाता, लेकिन मैंने करेक्शन किया, मैंने बोला भैया फाइनल वेलोसिटी मैं नहीं जानता हूं, इसलिए टाइम ऑफ डिसेंट होगा v upon g minus a. V का वैल्यू क्या होगा, तो v का वैल्यू निकालने के लिए मैंने लिखा v square equals to u square plus two a s. बेटा ये इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, फाइनल वेलोसिटी फाइंड करनी है, v square equals to zero plus का टू, एक्सेलरेशन g minus का a इंटू हाइट कितनी कवर की h। बेटा यहां से v का वैल्यू आ गया under root of two h g minus a. इस under root of two h g minus a को यहां पुट किया तो टाइम ऑफ डिसेंट ये आ रहा है। उसने हमसे सवाल में मांगा है the ratio of time of ascent and the time of descent. बेटा टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट का रेशियो बताइए। टाइम ऑफ डिसेंट के फॉर्मूले में हाइट आ रही है, लेकिन टाइम ऑफ एसेंट के फॉर्मूले में इनिशियल वेलोसिटी आ रही है। क्वेश्चन में कहीं इनिशियल वेलोसिटी का चर्चा ही नहीं किया सर, तो वो इनिशियल वेलोसिटी मैं क्या करूं, हटाना पड़ेगा उसको, उसको भी मैं h के फॉर्मेट में कन्वर्ट करना चाहता हूं। तो ये जो u है इसको हटाने की कोशिश करी, v square equals to u square plus two h. बेटा पार्टिकल को जब ऊपर फेंकते हो फाइनल वेलोसिटी जीरो होती है, इनिशियल वेलोसिटी u, acceleration नीचे लग रहा था इसलिए माइनस का g plus a into two h.
बेटा यहाँ से भी u का वैल्यू आ रहा है under root of two h g plus a, उठा के मैंने यहाँ पे पुट किया, सॉल्व किया। टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट दोनों देखो h के टर्म्स में आ रहे हैं। अब रेशो लेना मेरे लिए बहुत आसान हो गया है, अब मैं रेशो इजीली ले सकता हूं। So time of ascent upon time of descent का जो रेशो हम लोग निकालेंगे, time of ascent upon time of descent का जो हम रेशो निकालेंगे, it comes out be g minus a divide by g plus का ए। टू एच से टू एच मर जाएगा। चलो भाई, g का वैल्यू आप लोग 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ले लीजिए और a का वैल्यू उन्होंने सवाल में कहा है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। सो 10 माइनस का 2 अंडर रूट ऑफ 10 माइनस का 2 डिवाइडेड बाय 10 प्लस का 2, सॉल्व किया अंडर रूट ऑफ आठ बटा बारह, फिर से सॉल्व किया फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा twelve, so under root of two by three. बेटा ये करेक्ट आंसर बनेगा। मैंने क्लास में जो आपको कराया था वहां पे टू बाई थ्री बोल रहा था, बट टू बाई थ्री नहीं, under root of two by three correct होगा। तो उस क्वेश्चन में भी करेक्शन कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। वो मैंने बाद में देखा था, फिर मुझे लगा यार तुम्हें बतानी चाहिए ये सारी बातें, तुमसे कुछ छुपाएंगे नहीं हम लोग, है ना। तो वहां पे भी मैंने इसको करेक्ट करवा दिया है, आप प्लीज उस क्वेश्चन को देख लेना। लेक्चर में मैंने क्वेश्चन कराया था एयर रेजिस्टेंस के बाद, सेम क्वेश्चन था, करेक्शन करना, आंसर होगा under root of two by three, ना कि टू बाई थ्री, ठीक है। यह इसका फाइनल कंप्लीट आंसर है, इसको जरूर नोट करना आप लोग। हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। इसलिए मैंने इस क्वेश्चन पे काफी टाइम दिया, मैंने मुझे लगा कि यार पूरा प्रॉपर तरीके से बता दूं तो फायदा आप लोगों को ही होगा। तो यहां पे हमारा पहला सवाल कंप्लीट होता है। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू बोलता है, a stone is thrown vertically upward when the stone is at a height of half of its maximum height, its speed is 10 meter per second, then the maximum height attained by the stone is. बेटा क्या बोला गया है, एक पत्थर को आपने फेंका ऊपर की तरफ, कितनी स्पीड से फेंका है क्या पता सर हमें, यू से मान लेते हैं। जो उन्होंने बात बोली है कि पत्थर मान लीजिए एच हाइट तक जाता है, पत्थर मान लीजिए एच हाइट तक गया, उन्होंने बोला है जब वो half of the maximum height पे होगा, यानी कि अगर टोटल हाइट मैंने एच ले ली मेरे बच्चे, तो यहां पे हाइट हो जाएगा एच बाई टू। जब half of the maximum height पे पहुंचा तो उसके पास स्पीड थी 10 मीटर पर सेकंड की, 10 मीटर पर सेकंड की। तो मैक्सिमम हाइट कितनी अटेन करी है वो बताना है। बेटा मुझे भी बताओ, क्या मैक्सिमम हाइट पे फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाता है? जी सर बिल्कुल हो जाता है। पूरे प्रोसेस में क्या एक्सेलरेशन हमेशा नीचे की तरफ ही लग रहा था? जी हाँ सर बिल्कुल लग रहा था नीचे की तरफ। आपको एच कैलकुलेट करना है, टोटल हाइट एच है, ये एच बाई टू है, तो क्या बची हुई हाइट एच बाई टू नहीं होगी? सोच के देखो। अगर मैं सेकंड पार्ट को सॉल्व करूं, ये पहला पार्ट हो जाएगा, ये सेकंड पार्ट हो जाएगा, मैं सिर्फ सेकंड पार्ट को सॉल्व करूं तो क्या मेरा काम आसान नहीं होगा? बोलो भाई, सॉल्विंग सेकंड पार्ट ओनली।
अपर पार्ट को या फिर सेकंड पार्ट को मैं सॉल्व कर रहा हूं सिर्फ इसको। बेटा इनिशियल वेलोसिटी सेकंड पार्ट के लिए 10 मीटर पर सेकंड, बेटा फाइनल वेलोसिटी जीरो, बेटा जो डिस्प्लेसमेंट हम कवर करेंगे it will be your h by two, ऊपर की तरफ जा रहे हैं, ठीक है सर, और एक्सेलरेशन जो होगा माइनस का जी हो जाएगा। चलिए तो v square equals to u square plus का टू ए एस वाला फॉर्मूले का इस्तेमाल किया, final velocity zero, initial velocity ten का स्क्वायर माइनस का two g h by two, two से टू मर जाएगा, जीरो इक्वल्स टू सौ माइनस का जी का वैल्यू टेन इंटू एच। बेटा एच का वैल्यू टेन मीटर आ रहा है, यही है आपकी मैक्सिमम हाइट, यही है मैक्सिमम हाइट। उसको एच बाई टू चाहिए या एच चाहिए? सर उसको एच का वैल्यू चाहिए था, उसको एच का वैल्यू चाहिए because h is the maximum height, वो हमारा टेन मीटर आ रहा है। And this is your final answer. फटाक से नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। हो गया, आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं अगले सवाल को। A ball is dropped into a well in which the water level is at a depth of h below the top. If the speed of the sound is c, then the time after which the splash is heard will be given by. बेटा क्या हुआ, यहाँ पे कुआं है, कुएं में पानी है, पानी में पत्थर आप फेंक रहे हो, कुआं, कुएं में पानी, पानी में पत्थर आपने फेंका। कुएं का जो डेप्थ है बेटा वो मान लीजिए कितना बोला उन्होंने, क्यों माने सर, बोला है एच है तो हमने मान लिया, लिख दिया एच। एक पत्थर को आप यहां से ड्रॉप कर रहे हो बेटा, ड्रॉप करने का मतलब इनिशियल स्पीड जीरो, पत्थर नीचे जाएगा, नीचे जाने में पत्थर को टाइम लगा मान लीजिए टी वन, पत्थर पहुंचा नीचे, पानी में जाके गिरा, स्प्लैश हुआ, स्प्लैश होने से क्या होगा बेटा, स्पीड ऑफ द साउंड हमें बताना है क्या है, सी। स्प्लैश हुआ, साउंड निकली और साउंड की स्पीड थी सी। मान लीजिए साउंड को ऊपर पहुंचने में टाइम लगा टी टू, तो कितनी देर के बाद आपको आवाज सुनाई देगी? पहले पत्थर गिरेगा पानी में, पानी में स्प्लैश होगा, फिर साउंड सुनाई देगा। तो टोटल कितने समय के बाद साउंड सुनाई दिया? टोटल समय जो होगा T one plus T two, कितने टाइम के बाद साउंड सुनाई देगा? T one plus T two time के बाद। सो टाइम या total time after which the splash is heard, after which the splash is heard, कितने समय के बाद स्प्लैश सुनाई देगा? So t is equals to T one plus का टी टू, टी जो हो जाएगा मेरे बच्चे वो T one plus T two हो जाएगा। चलिए भाई, टी वन की जगह पे पार्टिकल को ड्रॉप किया, एच हाइट नीचे आना है, what will be T one? So sir initial velocity zero, displacement यहां पे माइनस का एच, एक्सेलरेशन यहां पे माइनस का जी, और टाइम जो है वो टी वन है। क्या ये सारी बातें नहीं कैलकुलेट कर सकते? S equals to U T plus half A T square से करेंगे सर, बिल्कुल करेंगे। तो यहाँ पे पार्ट तो जीरो हो जाएगा, है ना, this part will be zero क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी जीरो है। एस की जगह पे माइनस का एच इक्वल्स टू माइनस का half G T one square. So मेरे बच्चे माइनस से माइनस मर, मर जाएगा, two h by g is equals to T one का स्क्वायर। अच्छा एक बात मुझे बताओ, क्या मैं यहां से टी वन की जो वैल्यू है वो under root of two h by g लिखूंगा क्या? नहीं लिखूंगा, मैं लिखता हूं T one equals to under root of two h by g. क्या यहां तक कोई समस्या परेशानी किसी प्रकार की है तो बताओ। इस टी वन को उठा के मैं पुट करूंगा यहां पे। अब ये तो पत्थर के लिए हो गया है ना, ये किसके लिए बात की हमने, स्टोन के लिए बात करी है, सारी बातें इस स्टोन के लिए थी, स्टोन के लिए हमने सारी बातें की। What about the sound, उससे दुश्मनी तुम्हारी नहीं है ना। चलो भाई, तो ये काम अब हम साउंड के लिए भी करते हैं। तो साउंड के लिए बात करी जाए तो साउंड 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 है ना, डीजे मास्टर। चलो साउंड के लिए बात करें तो उसकी जो स्पीड है मेरे बच्चे वो c के बराबर दे दी है, साउंड को जो टाइम लग रहा है वो t2 है, और साउंड ने जो डिस्टेंस कवर करेगा वो h के बराबर है। भैया कांस्टेंट स्पीड है यहाँ पे साउंड की, कांस्टेंट की स्पीड होती है, और कांस्टेंट स्पीड के लिए तो हम डायरेक्ट फॉर्मूला लगाते हैं distance equals to speed into time वाला, h equals to c into T two वाला, T two equals to h by c वाला। चलिए भाई T2 का वैल्यू भी मिल गया, T1 का वैल्यू भी मिल गया। Now the total time can be written as T1 plus T two. और यहां पे जब मैं टोटल टाइम को T1 plus T two लिखने वाला हूं तो क्या बनेगा ये, under root of two h by g plus h by c, T को कॉमन ले लीजिए, h common लिया, under root of two upon g h plus का वन बाई सी। लो भाई क्या ये मैच कर रहा है, देख लो। आ, ये वाला ऑप्शन मैच कर रहा है शायद, ये वाला ऑप्शन मैच कर रहा है। एच को कॉमन ले लिया, under root of two upon g h plus one by c. क्या ये बातें सही चलेगी, देख लो एक बार। एच कॉमन लिया, under root of two two by g h plus का वन बाई सी। चलो भाई बहुत ही बढ़िया, शाबाश, लिख लो जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। लिख लिया सभी ने? ये भी लिखो भाई, ये भी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से नोट करो इसको। कर लिया भी नोट? चलो भाई आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर आते हैं। अगला सवाल हमसे कहता है, a car accelerates from the rest at a constant rate of 2 meter per second square for some time. Then it retards at a constant rate of 4 meter per second square and come to the rest. It remains in motion for 6 seconds, its maximum speed. Sir ये तो कोई और सवाल है, motion under gravity का तो सवाल ही नहीं है ये। कोई बात नहीं, आता नहीं है तुम्हें सॉल्व करना। देखो भाई ऑब्जेक्शन करने से तो बेहतर है उसको सॉल्व कर दो। तुम्हें आता है, तुमने एक्सेलरेशन, कांस्टेंट एक्सेलरेशन का केस पढ़ रखा है, तुम्हें इक्वेशन ऑफ मोशन आती है, तो क्यों इस सवाल से घबरा रहे हो फिर?
कोई बात नहीं, आ गया ना motion under gravity. सर मेरा दिमाग तो बिल्कुल motion under gravity के लिए सेट था। यही चीज तो सोचनी है मेरे बच्चे कि आप अभी जो पढ़ रहे हो वो टॉपिक के हिसाब से पढ़ रहे हो, आपने पूरा दिमाग फिक्स कर दिया टॉपिक पे ले जाके। लेकिन सोचो जरा, जब आप एग्जाम दोगे तो वहां पे टॉपिक ऐसे थोड़ी लिखा हुआ motion under gravity का सवाल, लो भाई सवाल, वहां पे तो क्वेश्चन रैंडमली आ जाएगा, तो आपको तो पता होना चाहिए कॉन्सेप्ट, तो उसके हिसाब से आप कुछ भी आए वो सॉल्व कर सकते हो। अरे इंटेलिजेंट हो ना तुम लोग, बस। चलो भाई, तो ये गाड़ी है, पहले वो एक्सेलरेट करती है, उसके बाद वो डी एक्सेलरेट करती है। तो एक्सेलरेट कर रही है बेटा 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के, और जब डी एक्सेलरेट की बारी आती है तो डी एक्सेलरेट करती है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। यहां पे आपने देखा गाड़ी रेस्ट पे चलना शुरू हुई थी और फाइनली वो फिर से रेस्ट पे आ चुकी है, तो फाइनल वेलोसिटी भी जीरो हो जाएगी। बीच में यहां पे उसके पास थी मैक्सिमम स्पीड जो मुझे कैलकुलेट करनी है। टोटल टाइम जो इसको लगा है वो है बेटा 6 सेकेंड्स का। और मैंने कहा एक काम कीजिए, इनके टाइम को बंटवारा कर लीजिए। मान लीजिए इतने से पार्ट में टाइम लगा टी वन, इतने से पार्ट में टाइम लगा टी टू। पहले पार्ट में जब एक्सेलरेट कर रही थी तो टाइम लगा टी वन, दूसरे पार्ट में जब वो डी एक्सेलरेट कर रही थी टाइम लगा टी टू। तो मैं पार्ट वन को सॉल्व कर रहा हूं पहले, है ना, लिख रहा हूं मैं, when car is accelerating, जब कार एक्सेलरेट करती है, when the car is accelerating, in that case v equals to u plus at वाली इक्वेशन का इस्तेमाल किया हम लोगों ने, तो v की जगह पे तो v max आ जाएगा और इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, एक्सेलरेशन हो जाएगा 2 and the time will be your t1। So यहां से v max जो हो जाएगा वो होगा 2t1, 2t1। चलिए भाई, बहुत अच्छी बात है। अब अगला केस सॉल्व करते हैं, when the car is deaccelerating, when car is deaccelerating। जब गाड़ी डीएक्सेलरेट करती है तो ये सेकंड केस हो जाएगा बेटा। जब गाड़ी डीएक्सेलरेट करती है फिर से v equals to u plus at वाला पार्ट लगाया है। सेकंड पार्ट में बेटा final velocity zero, initial velocity v max। Acceleration की बात करें तो माइनस का 4 और टाइम लगेगा t2। तो बेटा यहां से v max जो हो जाएगा वो हो जाएगा 4 t2। क्या बात है सर, ये भी v max वो भी v max, दोनों को बराबर करोगे t1 t2 में रिलेशन आएगा। दोनों को किया बराबर और जब दोनों को बराबर किया सो t1 plus का t2 equals to six होता है मेरे बच्चे। यहां तक तो रुको, पहले इनको बराबर तो कर लें, पहले इनको बराबर कर लें। तो 2t1 बराबर होगा 4t2 के। ये भी v max, ये भी v max, ये 2t1, ये 4t2, भाई ये बराबर किया। So T1 can be simply written as 2 times of T2. T1 को लिखेंगे 2T2, T1 को लिखेंगे 2T2।
ऑल्सो मैं जानता हूं कि T1 plus का T2 जो है वो 6 है, नहीं जानते? अरे T1 की जगह पे 2T2 लिखा मैंने, 2T2 plus का T2 बराबर 6 हो जाएगा। जरा देखो तो क्या 3T2 बनता है? हाँ सर बिल्कुल बनता है। सॉल्व करने पे हमने बहुत ज्यादा टफ कैलकुलेशन किया और इतना टफ कैलकुलेशन करने के बाद मुझे T2 मिलता है 2 सेकेंड्स। मुझे T2 कितना मिलता है? 2 सेकेंड्स। अच्छा तो T1 कितना मिलेगा फिर? T1 की जगह 2T2, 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 2। अच्छा ठीक है। और सर T1 कितना मिलेगा मेरे बच्चे? फिर 4 सेकंड्स मिल जाएगा T1, है ना? T1 कितना मिल जाएगा? 4 सेकंड्स मिल जाएगा। क्या बात है सर, मुझे ये सब नहीं चाहिए था यार, मुझे तो Vmax चाहिए। या तो आपके पास T2 आ गया या तो T1 आ गया। ये रही इक्वेशन, किसी भी एक इक्वेशन में पुट करो equation and you will get the Vmax। मैंने पहली वाली में पुट किया, Vmax जो बनेगा it is equals to two T one, two into चार, आठ metre per second. This is the maximum speed, 8 metre per second is the maximum speed. तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। समझते हो ना सवाल को? छाप लो जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। बढ़े अगले सवाल पे, चलो भाई अगले सवाल पे बढ़ते हैं। बोलता है एक रॉकेट जो कि इनिशियली रेस्ट पे है इज फायर्ड वर्टिकली। भाई एक रॉकेट जो इनिशियली रेस्ट पे है इसको वर्टिकली ऊपर की तरफ फायर किया और अभी रॉकेट के पास है acceleration 10 metre per second square का at an altitude of 0.5 kg। ठीक है, एल्टीट्यूड मतलब हाइट से रिलेटेड बात कर रहा है बेटा वो। जब आप वो पहुंचे 0.5 किलोमीटर के हाइट पे, केजी बोल दिया था क्या मैंने पहले, ओहो, 0.5 किलोमीटर की हाइट पे इंजन जो है वो रॉकेट का बंद हो गया। अब जब रॉकेट का इंजन बंद हो गया तो भाई रॉकेट बताओ कितनी हाइट तक और ऊपर जा सकता है। जब रॉकेट का इंजन बंद हुआ, रॉकेट के पास थी कुछ स्पीड, रॉकेट के पास अगर कुछ स्पीड थी तो due to that speed, due to the inertia, वो रॉकेट और ऊपर जाएगा। रॉकेट ऊपर जाएगा लेकिन ग्रेविटी तो नीचे लग रही है, तो बताइए मैक्सिमम कितने हाइट तक वो रॉकेट जाएगा फ्रॉम द ग्राउंड। तो यहां पे रहा ग्राउंड, यहां पे था ये रॉकेट जो हमने लॉन्च किया, यहां तक वो गया और यहां पे इसका इंजन बंद हो गया। बेटा ये कितना हाइट है? 0.5 किलोमीटर्स का। 0.5 किलोमीटर्स में उसके पास Acceleration था 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का। यहां पे उस रॉकेट का इंजन बंद हो गया, तो आपको पहली बात तो यहां स्पीड निकालनी पड़ेगी कितनी है। मान लीजिए वो इससे h हाइट ऊपर गया और फाइनली यहां पे उसकी वेलोसिटी जीरो हो गई। इस पूरे प्रोसेस में Acceleration जो था बेटा वो माइनस का g हो जाएगा, क्योंकि ये g नीचे की तरफ लग रहा है। तो बताइए ग्राउंड से टोटल कितना हाइट उसने अटेन किया है, ग्राउंड से टोटल कितना हाइट अटेन किया है। पांच पॉइंट फाइव किलोमीटर क्लियर, उसके पास acceleration 10 metre per second square ऊपर की तरफ था। ऊपर की हाइट मुझे निकालनी पड़ेगी, यहां वेलोसिटी मिल जाए तो मजा आ जाएगा। इनिशियली कोई स्पीड, सर इनिशियली वो रेस्ट पे था, चलो भाई, can you find this total height 0.5 plus h कितना होगा, देखो जरा, वही आपका फाइनल आंसर है। <clears throat> अच्छा सर जी, मेरे हिसाब से पहले हम लोअर पार्ट को, पार्ट वन को सॉल्व कर लेते हैं, फिर हम पार्ट टू को सॉल्व करेंगे। पहले पार्ट को सॉल्व करा जिसमें रॉकेट एक्सेलरेट कर रहा था, सॉल्विंग पार्ट वन जिसमें रॉकेट एक्सेलरेट कर रहा था। When rocket, when rocket is accelerating, हम पहला पार्ट सॉल्व कर रहे हैं जिसमें रॉकेट एक्सेलरेट कर रहा था। अच्छा सर, इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, इनिशियल वेलोसिटी जीरो, डिस्प्लेसमेंट होगा 0.5 किलोमीटर का, और ये डिस्प्लेसमेंट ऊपर की तरफ हो रहा है। डिस्प्लेसमेंट अगर ऊपर होता है तो पॉजिटिव ले लिया जाता है, तो आप इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे, 500 मीटर इसका आंसर बनेगा डिस्प्लेसमेंट। एक्सेलरेशन की जो वैल्यू है वो प्लस में ही रहेगी, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, क्योंकि वो ऊपर की तरफ है, और मुझे फाइंड करना है फाइनल वेलोसिटी। क्या आप लोगों का दिमाग चल चुका है कि आप लोग जानते हैं कि v square equals to U square plus two A S का फॉर्मूला लगाने से हमारा आंसर हमें मिल जाएगा। चलो भाई, तो बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, बिल्कुल सही तरीके से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। फाइनल वेलोसिटी हमें निकालनी है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, टू इंटू टेन इंटू पांच सौ। सर जी देखो फाइव टू टेन होते हैं, तो v का वैल्यू हंड्रेड मीटर पर सेकंड हो जाएगा। कैलकुलेशन है जी, कैलकुलेशन तो सॉल्व करना आती होंगी ना आप लोगों को। चलो भाई बहुत अच्छी बात है। मतलब जब रॉकेट यहां पहुंचा और जब उसकी स्पीड हो गई हंड्रेड मीटर पर सेकंड, बेचारे रॉकेट का इंजन ही बंद हो गया, है ना। At an altitude of 0.5 kilometre, बेटा 0.5 किलोमीटर के एल्टीट्यूड पे मैंने स्पीड निकाल ली है, हंड्रेड मीटर पर सेकंड है। The engine of the rocket cuts off, engine बंद हो गया। अब इंजन बंद हो गया तो अब ये एक्सेलरेशन काम की नहीं है। अगर इंजन बंद हो गया तो एक्सेलरेशन जीरो हो गया। अब रॉकेट पे लगेगी ग्रेविटी, पहले भी लग रही थी ग्रेविटी, लेकिन एक्सेलरेशन उसको खत्म कर दिया था। ग्रेविटी पहले भी लग रही थी लेकिन एक्सेलरेशन उसको बैलेंस किया, उसने बोला भैया ठीक है तुम छोड़ो अभी ग्रेविटी को, अभी इंजन काम कर रहा है। जब तक इंजन काम करता है आप उसी के एक्सेलरेशन को लोगे। जैसे इंजन बंद हो गया, अब ये rocket under the effect of gravity motion कर रहा है। पहले जो मोशन हो रहा था उसके खुद के इंजन की वजह से था, तो उसमें हम ग्रेविटी को नहीं ले रहे थे, लेकिन जैसे ही इंजन बंद हो गया अब रॉकेट करेगा motion under the effect of gravity, और ग्रेविटी में जो भी मोशन करता है उस पर एक्सेलरेशन लगता है माइनस का जी। वी पता है, फाइनल वेलोसिटी बेटा यही हमारा, यहां लिख दूं, solving part two, solving second part when engine cuts off.
cuts off. मेरे बच्चे जब इंजन कट ऑफ हो जाएगा तो u जो है वो 100 मीटर पर सेकंड का हो जाएगा। फाइनल वेलोसिटी ऊपर देखेंगे तो जीरो है, एक्सेलरेशन माइनस का g माइनस का 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और बेटा डिस्प्लेसमेंट जो है उस केस में h हो जाएगा। मुझे h का वैल्यू निकालना है, क्या मैं निकाल पाऊंगा? हाँ बिल्कुल सर। फिर से वही question, v square equals to u square plus का two A S, v square equals to u square plus का टू ए एस करने से बेटा final velocity zero, initial velocity 100 का स्क्वायर माइनस का टू इंटू जी का value 10 into h, twenty h equals to सौ इंटू सौ, जीरो से जीरो, टू से फाइव, क्या बात है सर, एच का वैल्यू 500 मीटर आ रहा है। चलो भाई, तो बताइए ग्राउंड से टोटल कितना हाइट अटेन किया रॉकेट ने? ग्राउंड से टोटल कितना हाइट अटेन किया? मैंने बोला सर ये हाइट एच थी, ये हाइट 500 मीटर ऑलरेडी, या फिर मैं बोलूं 0.5 किलोमीटर थी। रॉकेट को ग्राउंड से लॉन्च किया था आपने, जो कि इनिशियली रेस्ट पे था। एट दिस पॉइंट रॉकेट की स्पीड हमें पता चल चुकी थी 100 मीटर पर सेकंड थी। फाइनल स्पीड यहां पे जीरो हो जानी थी। तो ग्राउंड से टोटल कितना हाइट रॉकेट ने अटेन किया? ये 500 मीटर, ये 500 मीटर, टोटल हाइट कितनी अटेन करी इसने? 500 मीटर प्लस 500 मीटर, 1000 मीटर, बोले तो 1 किलोमीटर। तो रॉकेट कितना चलता है भाई? 1 kilometre is the total height from the ground. तो ग्राउंड से टोटल हाइट कितनी हो जाएगी मेरे बच्चे? 1 किलोमीटर, जो कि मुझे मिलती है डी ऑप्शन में। सो डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, फटाक से नोट कर लीजिए इसको, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। हो गया ये सारा पार्ट, ये ये भी लिख लेना भाई, ये फाइनल आंसर 1 किलोमीटर है ना। चलो भाई लिख लिया सभी ने, बढ़े आगे अगले सवाल पे। अगला सवाल कहता है कि एक बॉडी को फ्री फॉल कराया फ्रॉम अ पॉइंट पी। आपको पॉइंट दिख रहा होगा डायग्राम में, तो पी पॉइंट से एक बॉडी को फ्री फॉल कराया, ठीक है, as shown in figure, while another body is projected upward with an initial velocity v naught from the point R. Point R से एक बॉडी को ऊपर की तरफ फेंका with an initial velocity of v naught. Now अब क्या हुआ बेटा कि दोनों के दोनों बॉडीज टकराती है Q point पे आके। ये बोला है, देखो, the first body begin to fall and the second body meet at a point Q at a height h. The maximum height attained by the second body for the given initial velocity is. बेटा दो अलग सवाल दिए इसमें। पहले सवाल, पहला केस जो है उसमें बोला है पार्टिकल को यहां से छोड़ा और यहां से पार्टिकल को फेंका, यहां से पार्टिकल को छोड़ा, यहां से पार्टिकल को फेंका। ये पार्टिकल जितने टाइम में यहां आएगा उतने टाइम में इस पार्टिकल को यहां पहुंचना चाहिए, तभी ये आपस में टकराएंगे। बिल्कुल सर।
तो एक है बॉडी वन, एक है बॉडी टू, मैं इनका नामकरण कर देता हूं बेटा। पी पॉइंट पे जो था ये हमारी बॉडी नंबर वन थी, आर पॉइंट पे जो था ये हमारी बॉडी नंबर टू थी। इस बॉडी के पास इनिशियल वेलोसिटी है v naught. So for body one, for body one initial velocity zero है, डिस्प्लेसमेंट जो उसने कवर किया माइनस का एच है बेटा, एक्सेलरेशन माइनस का जी हो जाएगा। कितना टाइम लगेगा उसको ये कवर करने में, आओ जरा चर्चा में कर लेते हैं इसको। Using the equation s equals to ut plus half a t square, मैंने यहां पे s की जगह पे मैंने लिखा माइनस का h, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, ये पार्ट जीरो हो जाएगा, माइनस का हाफ जी टी स्क्वायर। तो बेटा यहां से जो टाइम लगेगा it is given by under root of two h by g, या फिर मैं एक काम करता हूं अभी फिलहाल h equals to half g t square कर देता हूं। यहां तक इसको डब्बे में बंद कर लीजिए। अब मैं सॉल्व करने जा रहा हूं बॉडी टू को, और बॉडी टू को जब मैं सॉल्व करूंगा मेरे बच्चे तो यहां पे लिखूंगा फॉर बॉडी टू, बॉडी टू, ठीक है बेटा। बॉडी टू को क्यू तक पहुंचने में सेम टाइम में क्यू तक पहुंचना है, बॉडी नंबर टू को सेम टाइम में क्यू तक पहुंचना है, तो इसका डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा एच, एक्सेलरेशन लगेगा माइनस का जी, इनिशियल वेलोसिटी है v naught, final velocity का आता पता नहीं है, टाइम सेम लगना चाहिए तो यहां पे इसको टाइम लगेगा कितना, टी, है ना। चलो भाई, तो सेकंड बॉडी भी सेम टाइम में क्यू पॉइंट पे पहुंचना चाहिए, यानी अगर ऊपर वाले को टी टाइम लगा है तो नीचे वाले को भी टी टाइम लगना चाहिए। बेटा सेम टाइम पे सेम जगह आओगे तभी तो मिलोगे। तुम अपने दोस्त को बोल दो भैया पार्क में मिलेंगे, उसको टाइम नहीं बताओगे तो कैसे मिल पाओगे? पता चले तुम्हारा दोस्त सुबह आके बैठ जाए, तुम शाम को जा रहे हो, है ना। तो अगर आप किसी से मिलना चाहते हो तो उसको टाइम और जगह दोनों बताते हो, तो सेम टाइम में सेम जगह पे होंगे तभी मिल सकते हैं, अदरवाइज नहीं मिलेंगे। तो मैंने बोला इसको टाइम लगेगा टी। बेटा एक क्वेश्चन लगाइए, s equals to u t plus half a t square, तो s की जगह लिखा h इक्वल्स टू u की जगह v naught t minus का हाफ जी टी स्क्वायर। बेटा हाफ जी टी स्क्वायर की जगह कैपिटल H पुट कर देता हूं मैं, तो यहां पे h equals to v naught t minus का कैपिटल H, तो h प्लस का capital H equals to v naught t, ठीक है। तो यहां से आप देख सकते हो कि मैं t का वैल्यू निकाल रहा हूं, ठीक है। यहां से आप देख सकते हो t का वैल्यू v naught के टर्म्स में निकाल लिया मैंने, ठीक है। चलो ये भी हमारे काम की चीज होगी। या फिर मैं लिख सकता हूं v naught का value which is equals to this one whole part, t का वैल्यू है ना, v naught का वैल्यू यहां से आ जाएगा h प्लस का कैपिटल H बाय टी।
इसको अभी डब्बे में बंद करके रखो, काम आएगा अभी आगे, है ना, अभी आगे काम आने वाला है। यहाँ से t का वैल्यू आप निकाल लेना, under root of two h by g, ये भी डब्बे में बंद रखो, ये t का वैल्यू वहाँ रखने वाले हम लोग, ठीक है। अब ये सारी कहानी खत्म होगी बेटा, अब ये सारी कहानी खत्म होगी। अब अगला सवाल शुरू हुआ है, the maximum height attained by the second body for the given initial velocity. चलो ये तो समझ आ गया कि ये क्यू पॉइंट पे मिलेंगे। अब सारी चीजें भूल जाओ और सिर्फ बॉडी नंबर टू को कंसीडर करो, सारी चीजें भूल जाओ, सिर्फ सेकंड बॉडी को कंसीडर करो। बोला अगर आप इसको we not speed से फेंकते हो तो वो कितना मैक्सिमम हाइट अटेन करता है, ये आपको बताना है बेटा। At the maximum height we know final velocity zero हो जाएगा, एक्सेलरेशन जो है वो माइनस के जी के बराबर होगा। तो इस केस में इनिशियल वेलोसिटी we not है, फाइनल वेलोसिटी जीरो है, एक्सेलरेशन माइनस का जी है, और जो डिस्प्लेसमेंट है वो हो जाएगा एच मैक्स के बराबर। इस केस में इक्वेशन ऑफ मोशन का यूज किया, v square equals to u square plus का टू ए एस किया बेटा, final velocity zero, initial v naught का स्क्वायर माइनस का टू जी एच मैक्स। बेटा यहाँ से एच मैक्स का जो वैल्यू आएगा it is your v naught का स्क्वायर बाय टू जी। आपको मैक्सिमम हाइट निकालनी थी, इट इज वी नॉट का square by two g. V naught का वैल्यू आप यहाँ से रखेंगे, वी नॉट का वैल्यू ये वाला उठा के वहाँ पुट करिए। सो एच मैक्सिमम जो होगा बेटा वी नॉट का square small h plus capital H का स्क्वायर डिवाइडेड बाय टी का स्क्वायर, ठीक है। वी नॉट का देखो value small h plus capital H upon T, सही है। वी नॉट का वैल्यू क्या है, small h plus capital H upon का टी, वी नॉट का वैल्यू ये उठा के मैंने यहाँ पुट किया वी नॉट स्क्वायर की जगह, small h plus capital H का whole square divide by T square, और अपॉन में टू जी अलग से चल रहा था, अपॉन में टू जी अलग से चल रहा था। बेटा टी को एलिमिनेट करते हैं, टी को भी मैं एच के फॉर्मेट में लिखता हूँ, तो टी का वैल्यू है under root of two h by g, T का value under root of two h by g लिख दूँ यहाँ पे। So h maximum can be written as nothing but small h plus capital H का whole square divided by 2g चल रहा था और t square का जगह लिखेंगे 2h by g, 2h by g, g से g मर जाएगा एंड आपका आंसर बनेगा small h plus capital H का whole square divided by 4h। बेटा this is the maximum height जो कि अटेन करी जाएगी। ये क्या है, मैक्सिमम हाइट जो कि अटेन की जा रही है, small h plus capital H का whole square divided by four h. तो ये कहाँ पे मिलेगा देखो जरा, सॉरी, इस पे ताला लगाएंगे, थर्ड ऑप्शन पे। So third option is the correct one. फटाक से इसको नोट कीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। कर लिए नोट सभी ने? फिर ये वाला पार्ट भी नोट करो, यहां तक आओ। This is the final answer, small h plus capital H का whole square by four h. Okay भाई, हो गया, यही आंसर है, बहुत बढ़िया। बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल हमसे कहता है a jeep move at a uniform speed of 60 kilometre per hour on a straight road blocked by a wall. भाई एक सीधी दीवार पे ये जीप मूव कर रही है, आगे एक दीवार ने रास्ता रोक के रखा हुआ है, जहां पे दीवार है वहां पे जीप एक शार्प टर्न ले लेगी बेटा, ठीक है। चलिए भाई, a rocket flying at uniform speed of 100 kilometre per hour. ये एक रॉकेट है बेटा जो दीवार से जीप की तरफ जा रहा है 100 किलोमीटर पर आवर से। अब जीप जो है दीवार से है 30 किलोमीटर दूर, ये जो जीप दीवार से कितनी दूर है, 30 किलोमीटर है। रॉकेट जो है जीप के शीशा नहीं होता सामने वाला, विंड स्क्रीन जिसको कहते हैं, हाँ, तो वो जो रॉकेट है वो विंड स्क्रीन पे जाता है और वापस दीवार की तरफ जाता है। तो कितना डिस्टेंस कवर करेगा रॉकेट, ये आपको बताना है। The distance covered by the rocket will be, ये पूछा गया बेटा। तो क्या हो रहा है भाई, ये जो हमारी जीप है सर, ये चल रही है 60 किलोमीटर पर आवर से, ये जीप जो है दीवार से 30 किलोमीटर दूर है, दीवार से एक रॉकेट जीप की तरफ आ रहा है 100 किलोमीटर पर आवर से। तो बताइए जितने टाइम में जीप यहां पहुंचेगी उतने टाइम में रॉकेट कितने चक्कर, कितना डिस्टेंस चल चुका होगा। रॉकेट क्या करता है, रॉकेट की टेंडेंसी है कि वो जीप के पास आएगा फिर वापस जाएगा, फिर वापस आएगा जीप के पास, फिर दूर जाएगा, फिर जीप के पास आएगा वापस जाएगा। बेटा कितना डिस्टेंस रॉकेट चल चुका है, वो नंबर ऑफ, ये नहीं पूछ रहा है कितने चक्कर काट लिए रॉकेट ने, नहीं, वो पूछ रहा है कितना डिस्टेंस चला होगा ये रॉकेट, ये आपको बताना है। चाहो तो रिलेटिव से करो, चाहो तो तुम नॉर्मली करो, तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है भाई इसमें तो। यार मुझे क्या लगता है ना कि ऐसा करते हैं हम वो टाइम निकाल लेते हैं जिसमें जीप यहां तक पहुंच जाएगी। जितने टाइम में जीप यहां तक पहुंचेगी उतने टाइम में इसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया होगा वो हम निकाल लेते हैं। यही बोला ना बेटा, the rocket reaches the wind screen and return to the wall, the total distance covered by the rocket. Jeep का काम क्या है, जीप इस दीवार के पास जा रही है बेटा, ये वॉल है यहां पे। जीप का काम क्या है कि वो इस दीवार के पास आएगी। रॉकेट का काम क्या है कि वो दीवार से जीप की तरफ जाएगी, जीप से दीवार की तरफ जाएगी, दीवार से जीप की तरफ, जीप से दीवार की तरफ। कितना डिस्टेंस रॉकेट ने चला, सबसे पहले मैं इस जीप को सॉल्व कर लेता हूं बेटा। जीप के लिए मैंने बोला let's say the distance travelled is your 30 kilometre, constant speed से जीप चल रही है 60 किलोमीटर पर आवर के, तो यहां से जो टाइम होगा बेटा इट इज your 30 divided by 60, यानी कि 1/2 आवर।
इतना टाइम लगेगा जीप को दीवार तक पहुँचने में। ये जीप को दीवार तक पहुँचने में इतना टाइम लगेगा। इस समय में रॉकेट ने डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, तो रॉकेट की मैं बात करता हूँ यहाँ पे, रॉकेट ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया मैं निकालूँगा। रॉकेट की स्पीड मुझे पता है 100 किलोमीटर पर आवर है और रॉकेट का जो टाइम हो जाएगा वो हो जाएगा one by two hour. Now in that case बेटा यहाँ पे s equals to V T किया मैंने और s equals to hundred into one by two करने से s का वैल्यू 50 किलोमीटर आ रहा है पर second. So the distance travelled by the rocket is your 50 kilometre. ज्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाना था, सिंपल सा क्वेश्चन था, सॉल्व कर लेना बस, क्योंकि उसने पूछा तो यही है कि रॉकेट ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया। तो भाई जितने टाइम में जीप यहाँ से यहाँ तक गई उतने टाइम में रॉकेट यहाँ गया 30 किलोमीटर, फिर वापस आया यहाँ तक पहुँचा होगा रॉकेट, उतने टाइम में जीप वहाँ पहुँच जाएगी। देखो भाई जीप भी आगे आ रही है, रॉकेट भी इधर आ रहा है, तो यहाँ पे मिले, अब रॉकेट वापस जा रहा है, उतनी देर में जीप यहाँ पहुँच जाएगी फिर, समझ हो? तो ओवरऑल रॉकेट जो डिस्टेंस ट्रेवल करता है 50 किलोमीटर का करता है, जीप को टाइम लगा है यहाँ पे पहुँचने में वन बाई टू आवर, ठीक है, आधा घंटा लग रहा है उसको, हम्म ठीक है, लिख लो इसको, लिख लीजिए इसको, फिर आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं। लिख लिया सभी ने। अगला सवाल जो हमसे कहता है, a balloonist is ascending at a velocity of 12 metre per second. एक बलून आपको दिख रहा है यहाँ पे बेटा, हॉट एयर बलून की कहानी आपको पता ही है कैसा होता है। ये बलून ऊपर की तरफ जा रहा है 12 मीटर पर सेकंड से। इस बलून से एक पैकेट को ड्रॉप करते हैं बेटा, जब ये बलून 65 मीटर की हाइट पे था, तो अभी ये कितनी हाइट पे है, 65 मीटर की। तो ग्राउंड से ये 65 मीटर की हाइट पे है। इस पैकेट को इस बलून से ड्रॉप किया है बेटा, तो कितना टाइम लगेगा पैकेट को नीचे पहुँचने में। इस क्वेश्चन को कराने का क्या मकसद था, मकसद यह है कि यहाँ पे पैकेट को ड्रॉप कर रहे हैं एक चलते हुए बलून से। पॉइंट टू बी नोटेड, अभी तक अगर आप किसी बिल्डिंग से बॉल को ड्रॉप करते थे, अगर आप किसी बिल्डिंग से बॉल को ड्रॉप करते थे तो उसका इनिशियल वेलोसिटी जीरो लेते थे, क्योंकि ये सारी चीजें रेस्ट पे हो रही थी मेरे बच्चे। सारी चीजें क्या होती थी, रेस्ट पे। बिल्डिंग एक जगह पे खड़ी है, मैं एक जगह पे खड़ा हूँ, वहाँ से पार्टिकल को ड्रॉप करता था तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो होती थी। एक चलते हुए बलून से अगर मैं पार्टिकल को ड्रॉप करता हूँ तो पार्टिकल की इनिशियल वेलोसिटी जीरो मत करना। चल, चलते हुए बलून से, बलून क्या कर रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है भाई, इस चलते हुए बलून से अगर मैं पार्टिकल को ड्रॉप करूँ तो पार्टिकल के पास भी वही स्पीड होगी जो बलून के पास थी। तो पार्टिकल को भले मैंने ड्रॉप किया, पार्टिकल भले ही नीचे जाएगा, लेकिन पहले थोड़ी देर के लिए वो ऊपर जाता है बेटा। तो पार्टिकल की इनिशियल वेलोसिटी ऊपर की तरफ 12 मीटर पर सेकंड रहेगी।
थोड़ा सा ऊपर जाएगा, उसके बाद वो फिर नीचे आएगा और यहाँ पे आके गिर जाएगा। ऐसा मोशन होगा बेटा। थोड़ी देर के लिए वो ऊपर जाएगा क्योंकि बलून की वेलोसिटी इसके पास थी, थोड़ी देर के लिए ऊपर गया, फिर उसके बाद वो नीचे आया, नीचे आया, नीचे आया और फाइनली वो गिर गया। तो इस केस में अगर चलते हुए बॉडी से किसी पार्टिकल को गिराया जाए तो पार्टिकल की इनिशियल वेलोसिटी जीरो मत करना। चलती हुई कार से अगर आपने पत्थर को ड्रॉप किया बेटा, चलती हुई गाड़ी से अगर आप पत्थर को ड्रॉप कर रहे हो तो इस पत्थर के पास, पत्थर के पास इनिशियल वेलोसिटी जीरो मत कर देना। पत्थर के पास भी वही इनिशियल स्पीड होगी जो जीप गाड़ी की थी। मान लो ये गाड़ी पांच किलोमीटर पर आवर से जा रही है और इस स्टोन को आपने ड्रॉप किया, तो इस स्टोन का बेटा, स्टोन का जो इनिशियल वेलोसिटी है वो जीरो नहीं होगा, वो होगा फाइव किलोमीटर पर आवर। तो चलते हुए गाड़ी से, रॉकेट से, ट्रेन से, हवाई जहाज से, कहीं से भी अगर कोई पार्टिकल को ड्रॉप करते हो तो उस पार्टिकल का इनिशियल स्पीड वही होगा जो उस गाड़ी का, बलून का, एरोप्लेन का था। ठीक है, हाँ, बिल्डिंग पे खड़े होके अगर आप फेंकते हो, बिल्डिंग पे खड़े होके अगर आप ये सारे काम कर रहे हो तो डेफिनेटली इनिशियल वेलोसिटी जीरो है क्योंकि वो रेस्ट पे था। ये बात का ध्यान रखना। ये फंडा समझ आ गया हो तो इसको सॉल्व कर लीजिए बेटा। अब आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। इस पार्टिकल की, ये जो पैकेट आपने फेंका था बेटा, पैकेट का इनिशियल वेलोसिटी 12 मीटर पर सेकंड ऊपर की तरफ, बलून ऊपर जा रहा है तो पैकेट का इनिशियल वेलोसिटी ऊपर की तरफ रहेगा। चलो भाई, बहुत ही शानदार। ये सब चीजें मैं मिटा देता हूं, है ना, ये सब कोई समझ आ गया होगा आप लोगों को, है ना। चलो जी, इस पैकेट के लिए मैं बात करता हूं। पैकेट के लिए जब हमने सॉल्व किया तो इनिशियल वेलोसिटी प्लस का 12 मीटर पर सेकंड क्योंकि ऊपर जा रहा है, एक्सेलरेशन तो नीचे ही लगेगा, माइनस का जी, डिस्प्लेसमेंट भी बेटा माइनस का 65 हो जाएगा। टाइम बता दीजिए कितना लग रहा है। तो हम s equals to U T plus half A T square वाली इक्वेशन का इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ेंगे। जब हमने यहां पे सॉल्व किया सो माइनस का 65 इक्वल्स टू 12t माइनस का हाफ इंटू जी का वैल्यू 10 इंटू टी का स्क्वायर। बेटा यहां से टू फाइव टेन होते हैं, माइनस का 65 इक्वल्स टू 12t माइनस का 5t स्क्वायर हो जाता है। तो 5t स्क्वायर माइनस का 12t माइनस का 65 इक्वल्स टू 0। ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनानी पड़ेगी इसकी। हम्म, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनानी पड़ेगी। बारह पैंसठ कुछ बन सकता है क्या? फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री ट्वेंटी फाइव, हाँ मुश्किल लग रहा है सर। ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व नहीं बनेगा। ये बारह बटा पांच और ये बारह हो जाएगा ना, चलो भाई, श्रीधराचार्य मेथड का इस्तेमाल करता हूं। यहाँ पे 12 प्लस माइनस का under root of B square 144 minus का 4 इंटू माइनस का पैंसठ इंटू पांच divide by two A, two into पांच। श्रीधराचार्य मेथड माइनस का b plus minus b square minus का four A C upon two A वाला फॉर्मूला लगाया है। Let's solve this on the next page. तो 12 प्लस माइनस का टी का जो वैल्यू आएगा बेटा वो आएगा 12 प्लस माइनस का अंडर रूट ऑफ 144 प्लस का फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और 65 इंटू ट्वेंटी कितना बनेगा बेटा, पैंसठ इंटू बीस, फाइव टू टेन, सिक्स टू ट्वेल्व, तेरह सौ, तेरह सौ डिवाइड बाई टेन। तेरह सौ में अगर मैं 144 ऐड करूं, चार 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 एक, twelve plus minus under root of एक दो तीन डिवाइड बाई टेन। हम्म, क्या सोचते हो तुम लोग, क्या करें इसका अब? Under root of one four four four, hmm, thirty eight, थोड़ा बहुत याद है, थोड़ा बहुत याद है, लिख दिया मैंने। देखो भाई, इसको सॉल्व करोगे टाइम आएगा पॉजिटिव, इसको सॉल्व करोगे टाइम आएगा नेगेटिव। टाइम कभी नेगेटिव नहीं होता है, तो ये वाला पार्ट हम काट देंगे क्योंकि यहां सॉल्व करने पे टाइम नेगेटिव आएगा, यहां सॉल्व करने पे टाइम पॉजिटिव आएगा। So time can be written as 12 plus का 38 डिवाइड बाय 10, 8 9 10 50 बटा 10, भाई 5 सेकंड लगेंगे उसको। किलोमीटर पर आवर में तो नहीं ना कोई, सब मीटर पर सेकंड में है। हाँ सर, तो उसको टाइम लगेगा 5 सेकंड। ये क्या कर रहा है, माइनस का 5 सेकंड, टाइम नेगेटिव नहीं होता कभी, ठीक है। सो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसको छाप लें जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। छाप लिया सभी ने, ये भी वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलिए भाई आगे आते हैं, अगला सवाल। A stone dropped from a building of height h and it reaches after t seconds on the earth. From the same building, if two stones are thrown, one upward and one downward, with the same velocity u, and they reach the earth surface after the time t1 and t2 respectively, then the relation between t1, t2 and t is. बड़ा सिंपल सा सवाल बोला गया है, एक स्टोन को ड्रॉप करेंगे सेम एक हाइट h से। जब इस स्टोन को मैंने ड्रॉप किया, ड्रॉप मतलब पहला केस है बेटा, जब इसको मैं ड्रॉप कर रहा हूं, ड्रॉप का मतलब आप समझते हो इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। इसको टाइम पता है कितना लग रहा है यहां से यहां तक आने में, इसको टाइम लगा टी। सेकंड केस में मैंने बेटा सेम बिल्डिंग से पत्थर को नीचे की तरफ फेंका, with some speed u, same height, same height, पत्थर को मैंने नीचे फेंका है तो इसको टाइम लगा T2। फिर थर्ड केस में पत्थर को मैंने ऊपर फेंका और इसको टाइम लगा T1। जब मैंने ड्रॉप किया टाइम लगा T, जब मैंने इसको नीचे फेंका टाइम लगा T2, जब मैंने पत्थर को ऊपर फेंका टाइम लगा T1। तो T1 T2 T में क्या रिलेशन आएगा ये आपको बताना है। यहां से सॉल्व करा, h equals to half G T square आया, बिल्कुल आया सर। यहां से सॉल्व किया तो h equals to, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट नीचे है तो माइनस का h equals to minus का u t two minus का half g t two square. यहां से सॉल्व किया तो माइनस का h equals to u t one minus का हाफ जी टी वन का स्क्वायर। यहां से सारे माइनस से माइनस मर जाएंगे तो आपकी क्वेश्चन प्लस में आ जाएगी। देख रहे हो ये h equals to half g t square, h equals to u t two plus का half g t two square, h equals to minus का u t one plus का half g t one square. बेटा यहां पे आप देखो तो मुझे टी वन टी टू और टी में रिलेशन चाहिए, तो कैसे करें इसको? इसको मैं इक्वेशन नंबर वन नाम दे देता हूं, equation number two, equation number three. Let's solve this on the next page. अभी मैं इक्वेशन टू और थ्री को लिखने जा रहा हूं। इक्वेशन टू को लिखा था h equals to u t two plus का हाफ जी टी टू का स्क्वायर। इक्वेशन थर्ड को लिखा था माइनस का यू टी वन प्लस का half g t one square. ये इक्वेशन टू थी हमारी, ये इक्वेशन थर्ड थी हमारी, है ना, यही था बेटा, ये इक्वेशन टू थी और ये इक्वेशन थ्री थी। सेकेंड इक्वेशन को अगर मैं t1 से मल्टीप्लाई कर दूं और प्लस कर दूं थर्ड इक्वेशन के साथ जिसको मैंने t2 के साथ मल्टीप्लाई किया था, ध्यान से देखना, जादू दिखेगा। सेकेंड इक्वेशन को t1 के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, थर्ड इक्वेशन को t2 के साथ मल्टीप्लाई कीजिए और दोनों को ऐड कर दीजिए, आपकी इक्वेशन बनेगी यहां पे देखना h t1 plus h t2 is equals to u t2 t1, क्योंकि सेकंड इक्वेशन को t1 के साथ मल्टीप्लाई किया, प्लस का हाफ जी टी टू का square T one. Third equation देखो, माइनस का u t one, third equation को टी टू से मल्टीप्लाई किया था टी टू, प्लस का half g t two into T one का स्क्वायर।
क्या ये u t1 t2 से u t1 t2 मर जाएंगे? यहां पे h कॉमन आएगा, it will be your t1 plus का t2 is equal to half g t1 t2 का स्क्वायर प्लस का half g t2 t1 का स्क्वायर। मैंने क्या किया, यहां से t1 t2 को कॉमन ले लिया, तो half g t1 t2 को कॉमन ले लेते हैं। चलो भाई, half g t1 t2 को कॉमन ले लिया, यहां पे बचेगा t2, यहां पे बचेगा t1, तो h t1 plus t2 equals to half g t1 t2 और यहां पे t1 plus t2। मर गए आपस में ये सब, बहुत बढ़िया। सो, अगर ये आपस में मर गए, so h will be half g t1 t2। ये क्वेश्चन नंबर थर्ड आ जाएगी बेटा। फ्रॉम इक्वेशन वन h जो था वो हाफ जी टी स्क्वायर था, और इस h को अगर यहां लिखूं put in equation third, so h की जगह पे हाफ जी टी स्क्वायर बराबर होगा half g t one t two के। तो हाफ जी से हाफ जी खत्म, टी स्क्वायर जो हो जाएगा वो t one t two, so t हो जाएगा under root of t one t two के। ये रहा relation T T one T two के बीच में। समझ आया सभी को? ये क्या है, रिलेशन है बेटा टी, टी वन और टी टू के बीच में, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर कौन सा मैच कर रहा है, आओ जरा देखते हैं। देख लीजिए, थर्ड ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, थर्ड ऑप्शन दिख गया, तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। नोट कीजिए इसको, किया नोट सभी ने? आगे बढ़े, ये भी लिख लो भाई, हो गया ये भी नोट। बढ़े आगे, अगला सवाल हमसे बोलता है a body projected, a body projected with the speed u in a vertical direction, if the resistance of the medium produce retardation a, then time of ascent u upon g plus a होगा, time of descent u upon g square minus a square होगा, time of flight u divided by g square minus a square plus u upon g plus a होगा, और time of flight 2u by g होगा। बेटा इनमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, कौन सा गलत ऑप्शन है, ये आपको बताने हैं। बता पाओगे? देखो जरा क्या आंसर आता है इसका। भाई टाइम ऑफ एसेंट का फॉर्मूला बिल्कुल सही है, टाइम ऑफ डिसेंट का फॉर्मूला बिल्कुल सही है, टाइम ऑफ फ्लाइट होता है time of ascent plus time of descent, बिल्कुल सही है। टाइम ऑफ फ्लाइट गलत है, ये फॉर्मूला तब वैलिड है when there is no air resistance, ठीक है। Formula only valid Valid when there is no air resistance. जब कोई एयर रेजिस्टेंस नहीं होगा तो ही ये फॉर्मूला वैलिड है, अदरवाइज ये फॉर्मूला वैलिड नहीं है। तो ये टाइम ऑफ फ्लाइट का ये फॉर्मूला बिल्कुल गलत हो जाएगा, बाकी सब सही है। अच्छा, टाइम ऑफ डिसेंट का फॉर्मूला पता है ना आपको? एसेंट का तो बता दिया था मैंने आपको कैसे होता था। You speed से पार्टिकल गया, ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया, at this point final velocity zero गई। बेटा कितना हाइट कवर किया उसने? एच। तो दो फॉर्मूले बनते थे बेटा, याद हो तो, under root of two H divided by G plus का ए, क्योंकि अगर ये पार्टिकल ऊपर जा रहा है जी लगता था नीचे की तरफ, एयर रेजिस्टेंस भी नीचे की तरफ लगता था। एक फॉर्मूला ये था टाइम ऑफ एसेंट का, एक फॉर्मूला टाइम ऑफ एसेंट का था बेटा u divided by G plus A. दोनों में से कोई सा भी फॉर्मूला लगाओ, दोनों वैलिड होते हैं। अगला फॉर्मूला होता है बेटा टाइम ऑफ डिसेंट का। तो टाइम ऑफ डिसेंट के फॉर्मूले की अगर हम बात करें तो एक बार मैं बता देता हूं। तो भाई अब क्या हुआ, पार्टिकल ऊपर से नीचे आएगा, तो at the maximum point initial velocity zero है, पार्टिकल नीचे आ रहा है एच हाइट, यहां पे पार्टिकल आया, मुझे नहीं पता कितनी स्पीड थी उसकी, छोड़ो उसको। हाँ, नीचे आने में जो टाइम लगा it is time of descent बेटा। अब जब पार्टिकल नीचे आ रहा है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी नीचे लगेगा, एक्सेलरेशन एयर रेजिस्टेंस का जो था वो ऊपर लगेगा। बेटा इस केस में जब आप टाइम ऑफ डिसेंट कैलकुलेट करना चाहते हो तो एक दिक्कत आ जाती है कि मुझे ये v नहीं पता, तो मैं लगाता v equals to u plus A T वाला फॉर्मूला, तो इसमें v equals to zero plus का g माइनस का a into time of descent. So v equals to g minus का a into time of descent. मेरे बच्चे यहाँ पे टाइम ऑफ डिसेंट का जो फॉर्मूला बन रहा है it is v divided by g minus का a। मुझे v नहीं पता, मुझे v नहीं पता, तो मैं क्या करूं, v को फाइंड करते हैं using the formula v square equals to u square plus का टू ए एस। तो v square equals to zero plus का टू जी माइनस का a इंटू एच। बेटा तो यहाँ पे v की जगह under root of two h g minus a लिख सकते हैं हम लोग, है ना। तो ये काम आप कर सकते हो ना v की जगह। अच्छा ठीक है सर, कर लेंगे। So it can be also written as under root of two h divided by g minus a. But इन्होंने कुछ और ही बातें लिखी है सर, उन्होंने तो कुछ और ही लिखा है। इसने लिखा है u upon g square minus a square. बेटा u क्या है? इनिशियल वेलोसिटी। तो अगर आप इसको इनिशियल वेलोसिटी के फॉर्मेट में लिखना चाहते हो तो कैसे लिखोगे? इसको अगर आप इनिशियल वेलोसिटी के फॉर्मेट में लिखना चाहते हो तो कैसे लिखोगे? यहां से आप देख सकते हो बेटा, यहां से आप देख सकते हो, तो v square equals to u square plus का टू ए एस किया मैंने, final velocity zero is equals to u square minus का two g plus a into h. मेरे बच्चे h का वैल्यू जो बनता है वो u square by two g plus a बनेगा।
H का जो फॉर्मूला बनेगा it will be u square divide by two g plus a बन जाएगा। इस में आप देख सकते हो एच और यू का रिलेशन है, है ना। तो टाइम ऑफ डिसेंट का जो फॉर्मूला बन रहा है इसमें एच आ रहा है, एच की जगह वो यू का रिलेशन पुट कर दीजिए बेटा। Since we have the time of descent as under root of 2h divide by g minus का a and h की जगह पे मेरे बच्चे h की जगह पे u square divide by 2g plus a हो जाएगा। So time of descent can be written as under root of h की जगह पे u square divide by 2 g plus a और साथ में g minus a चल रहा था। 2 से 2 मर जाएगा, u बाहर आ जाएगा। Time of descent can be also written as u divide by under root of g plus a into g minus a। ओहो अच्छा, a plus b into a minus b का फॉर्मूला तो क्या under root of g square minus a square नहीं बनेगा? सोच के देखो इसको। Time of descent u upon under root of g square minus a square बनेगा कि नहीं बनेगा भाई? बनेगा कि नहीं बनेगा? बोलो हाँ कि ना, बनेगा ना। तो बस तीनों ऑप्शन करेक्ट है, चौथा ऑप्शन गलत है, लेकिन चौथा ऑप्शन सही होता अगर एयर रेजिस्टेंस नहीं होता तो। बेटा ये फॉर्मूला टाइम ऑफ फ्लाइट का बिल्कुल सही है अगर एयर रेजिस्टेंस नहीं है तो। अगर एयर रेजिस्टेंस है तो टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला ये बनेगा, time of ascent, time of descent. मैंने सारे फॉर्मूले लिखे हैं। टाइम ऑफ एसेंट के लिए ये फॉर्मूला भी वैलिड है, ये फॉर्मूला भी वैलिड है। टाइम ऑफ डिसेंट के लिए मेरे बच्चे ये फॉर्मूला भी वैलिड है, है ना, और ये भी वैलिड है। सब आपस में इंटर रिलेटेड है कहीं ना कहीं। ओके, सो आपके तीन ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है और लास्ट वाला जो ऑप्शन था वो गलत है क्योंकि एयर रेजिस्टेंस को कंसिडरेशन में लेते तो टाइम ऑफ फ्लाइट कुछ और आता है। सो, यहाँ पे अपनी डीपीपी नंबर थर्ड कंप्लीट हो जाती है। उम्मीद करता हूँ सारी बातें आपको समझ आई होगी, सारे क्वेश्चंस आपको क्लियर हो गए होंगे। बाकी अगर आपने दूसरी डीपीपी सॉल्व नहीं की है तो डीपीपी के लिए आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ सकते हैं बेटा, magnet brains डॉट कॉम। यहाँ पे आएंगे, IIT-JEE में जाएंगे तो यहाँ पे आपको जेई के सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। तो जेई के लेक्चर्स आप यहाँ से देख सकते हो बेटा। जैसे आप इस पे वॉच now पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको जेई के जितने भी लेक्चर्स अभी तक हुए सारे क्लियर हो जाएंगे, सारे हमने सीक्वेंस में यहाँ पे रख दिए हैं अलॉन्ग विद द डीपीपीज, उनके सॉल्यूशंस, सब कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा बेटा। और ये सारी चीजें इतने सीक्वेंस में हमने रखी है कि आपका कोई भी टाइम वेस्ट ना हो सके। रादर देन आप यूट्यूब पे वीडियो को सर्च करोगे इधर से उधर जाके, सर लेक्चर वन मिल गया, लेक्चर टू मिल गया, थ्री नहीं मिल रहा, फोर नहीं मिल रहा है ना, तो यहाँ पे ऐसी कोई समस्या नहीं होगी, सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और ये सारी की सारी चीजें बेटा आपके लिए फ्री में रहेगी। कभी ऐसा नहीं होगा कि दो लेक्चर या तीन लेक्चर देखने के बाद आपसे कोई सब्सक्रिप्शन की डिमांड कर दे, ऐसी चीजें हम नहीं करते, ठीक है ना। तो कोई कूपन कोड लगाना है, ना ही कोई सब्सक्रिप्शन खरीदना है। आप बस यहाँ पे आओ, लेक्चर देखो और अपने डाउट्स को क्लियर करो, बस इतना सा काम करना, ठीक है।
बाकी हाँ, एक छोटा सा काम जो मैं हमेशा आपसे उम्मीद करता हूं और आप करते भी होंगे कि अगर आप चैनल पे नए हो तो वो जो लाल बटन है सब्सक्राइब का उसको जरूर दबा दीजिएगा, उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा दीजिए, सो दैट कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो आपकी, ठीक है। बाकी हाँ, अपने भाई बंधु तक ये जो सेशन है इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा, उनको बोल दीजिएगा कि भाई साहब यहाँ पे Magnet Brains पे IIT-JEE की धमाकेदार शुरुआत हो चुकी है, तो अब इधर उधर अपना टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना करें और सीधा यहाँ पे आके ज्वाइन कर ले और अपने टारगेट को अचीव करें, ठीक है। सेशन पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना। और बस इतनी सी कहानी थी हमारे आज की इस सेशन की। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।